एक समय की बाद है तो बौध भिक्षू नदी के किनारे बैटकर अपना फिक्षा पात्रध हो रहे थे और आपस में बात कर रहे थे तभी उन्होंने नदी के पानी में एक बहते हुए बिच्चू को देखा जो पानी में डूब रहा था उसकी सहायता करने के लिए बौध भिक्षू ने उसे उठाया और एक पत्थर पर रख दिया परन्तु अपने स्वभाव के अनुसार बिच्चू ने उसे जोर से काट लिया फून की धारा बहने लगी और भिक्षू फिर से पानी में आ गया अब एक बार फिर से बौध भिक्षू ने उस बिच्चू को उठाया और पानी के किनारे पर रखना चाहा परन्तु बिच्चू अपने स्वभाव के अनुसार उसने दुबारा उस बौध भिक्षू को काट लिया तब साथ बैठे बौध भिक्षू ने कहा भाई ये बार-बार तुम्हें काट रहा है और तुम बार-बार इसे बचा रहे हो तुम इसे क्यों बचाना चाहते हो तब उन बौध भिक्षू ने उत्तर दिया कि काटना इसका स्वभाव है और बचाना मेरा और तीसरी बार फिर से उन्होंने उस बिच्चु को निकाल कर किनारे की तरफ एक दिया और वे फिर से अपने कारे में मगन हो गए जी हाँ दोस्तों, सच्चा इंसान वही है जो प्रतेक परिस्थिती में अपने मानवता धर्म को ना भूले और प्रतेक विपरीत परिस्थिती में अपने सच्चे मानव होने का प्रदर्शन दे जी हाँ दोस्तों, हमें अपने स्वभाव को कभी भी नहीं भूलना चाहिए यही एक सच्चे मानव की पहचान है